हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Aakriti ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको machhali बनाना बताऊंगी। तो machhali तो आप बहुत तरीके से बना के खाते होंगे, पर एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो फिर देर किस बात की, चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बैकर machhali लिया है आधा kg। तो आप कोई भी machhali ले सकते हैं और इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और इसके बाद हम सबसे पहले इसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो आप इस तरीके से घर पे मसाला तैयार करके machhali एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छा महक भी आती है machhali से। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच धनिया लिया है और आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च लिया और छः हरी मिर्च लिया है मैंने। तो फ्रेंड्स, अगर आपके खाने में सूखी वाली लाल मिर्च यूज होती है तो आप लाल मिर्च डालिएगा। मेरे यहाँ पर खाने में लाल मिर्च का यूज नहीं होता है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। लाल मिर्च से machhali में और भी बढ़िया स्वाद आता है। और अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप मिर्च और भी बढ़ा के ले सकती हैं। और मैंने यहाँ पर आधा चम्मच सरसों लिया है और सात आठ लहसुन की कली लिया है मैंने, तो इसका छिलका निकाल दिया है। तो इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मसालों को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला देंगे। हल्दी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और किसी भी ढक्कन से ढक के हम इसे साइड में रख देंगे ताकि इसकी महक ना निकले, इसमें महक बनी रहे। तो चलिए अब हम अपनी machhali फ्राई करने की तैयारी में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा आटा ले लिया है, ये आधा कटोरी के आसपास है। हम इसमें हल्का सा नमक मिला देंगे। तो मैंने आधा चम्मच से कम नमक लिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसको। तो machhali फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो बहुत ज़्यादा तेल का हम यूज नहीं करेंगे। और फ्रेंड्स, सरसों के तेल में machhali बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आप सरसों का तेल नहीं यूज करते हैं तो आप कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म कर लेना है फ्रेंड्स, ताकि इसका स्मेल निकल जाए। और मैंने यहाँ पर वो वाला आटा लिया है जिसमें मैंने नमक मिला के रखा था। इस तरह से machhali को डीप करेंगे और कढ़ाई में डालते जाएंगे। और फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है, हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। जब आप machhali में इस तरीके से आटा लगा के फ्राई करेंगी तो machhali बहुत ही कुरकुरी बन के तैयार होती है और कढ़ाई में चिपकती भी नहीं है। कोई भी कढ़ाई आप ले लो, बहुत ही ईजिली फ्राई हो जाती है machhali. और machhali डालने के बाद फ्रेंड्स, हमें दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे ऐसे ही फ्राई होने देना है। और इसको हम कवर कर देंगे क्योंकि इससे बहुत तेल के छींटे आते हैं, तो हमें केयरफुली इसे फ्राई करना है कवर करके दो से तीन मिनट तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो से तीन मिनट तक इसे फ्राई कर लिया हाई फ्लेम पे। तो अब हम इसे पलट देंगे। तो ये देखिए कितना ईजिली ये पलट जा रहा है, बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चपक रहा है और कोई भी दिक्कत हमें इसे फ्राई करने में नहीं हो रही है। और पलटने के बाद फ्रेंड्स, कवर करके फिर से हम तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी machhali फ्राई हो चुकी है।
और कितनी क्रिस्पी कुरकुरी हमारी machhali फ्राई होकर तैयार हो चुकी हैं। तो इसी तरह से सेम प्रोसेस से हम बाकी की भी machhali फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी video पहली बार देख रहे हैं और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि हम कोई भी video अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये machhali भी फ्राई हो चुकी हैं, तो इसको भी हम निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कढ़ाई में बिल्कुल भी तेल नहीं था तो हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे और तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। और इसके बाद हम एक पिंची राई डाल के ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे चलाते हुए। और इसके बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है और ये बहुत ज़्यादा पका नहीं है, हल्का सा कच्चा है। कच्चा टमाटर डालने से फ्रेंड्स इसमें हल्का सा खट्टापन आ जाएगा, इससे हमारी machhali और भी टेस्टी बनेगी और चटपटी बनेगी। और टमाटर डालने के बाद हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे। तो नमक हमें अपने स्वाद अनुसार डालना है क्योंकि हमने आटे में भी थोड़ा नमक मिलाया था। और चलाते हुए टमाटर को सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और इसके बाद हमने जो मसाला तैयार करके रखा था इसको डाल देंगे। और फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पे मसालों को भी चलाते हुए हमें अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि मसाला और तेल अलग ना दिखने लगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं कटोरी से डेढ़ कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। तो जैसा आपको ग्रेवी रखना है आप कम या ज़्यादा इसमें पानी ऐड कर सकते हैं अपने फैमिली के अकॉर्डिंग। और चलाते हुए मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हमें ढक के इसे पका लेना है जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ रहा है। तो हमने जो machhali फ्राई करके रखा था इसको हम डाल देंगे। और machhali डालने के बाद हम पाँच मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट तक हो चुके हैं और हमारी machhali भी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से machhali एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और aakriti ki rasoi को अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय।